नमस्कार दोस्तों, आप सभी लोगों का स्वागत है study glows पर और आज हम लोग एक इंपॉर्टेंट टॉपिक पर बात करने वाले हैं। एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से ये क्वेश्चन जो है वो काफी इंपॉर्टेंट हो सकता है। विश्व में सबसे ज्यादा पैरों वाला एक जानवर जो है वो खोजा गया है Australia में, जिसका नाम है मिलीपेड। मतलब ये वास्तव में इसके 1306 पैर हैं। कैसा इसका स्ट्रक्चर है वो हम लोग जानेंगे इस लेक्चर के अंदर, और क्या इससे पहले सबसे ज्यादा पैरों वाला जो जीव था उसका नाम क्या था। तो यहाँ पर इसने अपने नाम को चरितार्थ कर दिया है, जैसे इसका नाम है वैसा ही इसका काम है। तो चलिए सबसे पहले हम लोग देख लेते हैं कि ये जो जीव है वो आईलेस है, आँखें नहीं है। तो जैसे दूसरे कीड़े वगैरह एंटेना की मदद से अपने रास्तों को खोजते हैं, ठीक उसी तरह ये जो मेलीपेड है ये भी अपना रास्ता खोजता है। लेकिन इसका जो साइंटिफिक नेम है वो ग्रीक और लैटिन लैंग्वेज से मिलकर बना है। तो ग्रीक लैंग्वेज के अंदर ये जो स्टार्टिंग वाला वर्ड है यू, इसका मीन्स होता है सच्चा। यू जो है इसका मीन्स होता है सच्चा, जबकि मिली जो है, मिली और पैस ये जो दोनों हैं ये लैटिन शब्द हैं। मिली का मीन्स होता है हजार और पेस का मीन्स होता है पैर। तो जैसा इसका नाम है वैसा इसका काम जो है वो चरितार्थ हो रहा है। और दूसरा जो वर्ड है, इस वर्ड के अंदर यूज किया जा रहा है परसेफोन। ये जो परसेफोन है ये पौराणिक कथाओं के अंदर जो पाताल की देवी होती थी, पाताल इन द सेंस अंडरग्राउंड, काफी नीचे गहराई के अंदर जो देवी देवता होते थे पौराणिक कथाओं में, उनको कहा जाता था परसेफोन। और परसेफोन जो है ये बेसिकली यूनानी जो पौराणिक कथाएँ हैं वहाँ पे इस वर्ड को यूज किया जाता था। ठीक उसी तरह ये जो जीव है वो 60 मीटर नीचे अंडरग्राउंड साउथ कोस्ट जो है वेस्टर्न Australia में, वहाँ पर इसको खोजा गया है। 1306 पैर है। यहाँ पर तो सोचकर ही जो है ये बड़ा ताजुब होता है कि 1306 पैर कितने होंगे, कितना बड़ा ये जीव होगा, है ना। तो चलिए जानते हैं हम लोग इस लेक्चर के अंदर पूरी हम लोग इसकी कहानी जो है वो देखेंगे। इस पिक्चर में आप लोग देख सकते हैं कि यहाँ पर पैरों की संरचना जो है वो बताई गई है कि किस तरीके से इसके पैर जो है वो आपस में जुड़े हुए हैं। इसके कुछ एंटेना जो है वो सामने दर्शाए गए हैं जिससे अपना रास्ता जो है ये खोज पाता है। और पूरे विश्व में लगभग तेरह हजार स्पीसीज जो हैं, प्रजातियाँ, वो इसकी पाई जाती हैं। लेकिन ये पृथ्वी के ऊपर 40 करोड़ सालों से जो है वो रहता हुआ आ रहा है। इससे पहले 750 पैरों वाला एक और कैलिफोर्नियन यहाँ पर मेलिपीड पाया गया था, जिसके केवल 750 पैर थे। अब मैं केवल वर्ड का यूज इसलिए कर रहा हूँ क्योंकि यहाँ पर 1306 पैर जो हैं वो अब पाए गए हैं। तो इससे पहले जो था वो कैलिफोर्नियन इलेकमे प्लेनिपस, है ना, नाम बड़ा अटपटा है, इसी नाम का ये जो जीव था वो पाया गया था, लेकिन उसको अब रिप्लेस किया है मेलीपेड्स ने, जिसके 1306 पैर जो है वो पाए जा रहे हैं। बेसिकली ये जो ये जो जीव है ये इनवर्टिब्राट्स हैं, यानी कि मतलब इनमें कोई भी जो है वो रीढ़ की हड्डी नहीं पाई जाती है और ये बेलनाकार और चपटे होते हैं। अभी हम लोगों ने डायग्राम में देखा कि कैसे जो है ये बेलनाकार हैं, कॉनिकल शेप के अंदर हैं, इनकी सतह जो है वो थोड़ी सी चपटी रहती है, ढेर सारे इनके पैर हैं और उन्हीं के आधार पर जो है वो इसको पहचान मिली है। तो यहाँ पर हम लोग वर्ड्स को समझ चुके हैं। इस जीव को देखिए, जैसे ही इसे टच किया जाता है तो ये राउंड राउंड जो है वो घूम जाता है ताकि इसे कोई नुकसान ना पहुँचे। और इसकी जो साइज आप लोग देख रहे हो ना, ये केवल तीन इंच की इसकी साइज है और इसकी चौड़ाई एक इंच से भी कम है। चौड़ाई काफी कम है लेकिन लंबाई जो है वो लगभग तीन से चार इंच इसकी पाई जाती है। और टोटल 330 पार्ट के अंदर, वापस रिपीट करता हूँ, 330 पार्ट के अंदर जो है ये बटा हुआ होता है और उसके साथ में पूरा पूरी बॉडी जो है वो इसकी बनती है। तो 330 पार्ट अलग-अलग और फिर इसकी बॉडी जो है वो पूरी बनती है। तो यहाँ पर हम लोग डायग्राम में देख सकते हैं कि इसके दो तो एंटीना हैं जिनसे ये अपना रास्ता जो है उसको फाउंड करता है। इसकी जो बॉडी है वो वेव लाइक है, यानी कि सांप जैसे चलता है अपने पैरों की मदद से। सांप के पैर तो दिखते नहीं है, वो पैर जो है वो अंदरूनी पैर उसके होते हैं। तो ठीक वैसे ही इसके पैर बाहर दिखाई देते हैं जिनकी मदद से ये मूव करता है और कई सारे लेग पैर जो हैं वो इसके पाए जाते हैं। अच्छा, 60 मीटर इसको जमीन के नीचे खोजा गया है तो क्या तरीका रहा होगा? देखिए, Australia जो है वो अपने गोल्ड माइंस के लिए काफी फेमस है और गोल्ड माइंस के अंदर एक टेक्नोलॉजी यूज की जाती है जिसको कहा जाता है ट्रोग्लोफ्यूना। तो ट्रोग्लोफ्यूना जो टेक्निक है इसकी मदद से दरारों के अंदर भी जो सोना है इसको खोज निकाला जाता है। तो वही दरारों के अंदर यही मेलिपेड जो है वो पाए जाते हैं। सोचकर देखिए, 40 करोड़ साल से ये रह रहे हैं और इनके पैर 1306 पैर बताए जा रहे हैं। तो बड़ा ही ये विचित्र जीव है और पृथ्वी पर सबसे ज्यादा पैरों वाला जीव जो है वो बन चुका है और 750 वाले पैर वाले जो मिलीपेड्स थे उनका रिकॉर्ड इन्होंने तोड़ दिया है। तो आज के लेक्चर में हम लोगों ने ये जाना है कि यदि क्वेश्चन आए तो आप लोगों को गलत नहीं करना है कि विश्व में सबसे ज्यादा पैरों वाला जो जीव है वो कौन सा है, मेलीपेड है। अकशेरुकी है यानी कि इनवर्टिब्रा है, कोई भी जो है वो इनके अंदर कशेरुक दंड या हम लोग कहें रीढ़ की हड्डी जो है वो नहीं पाई जाती है। ठीक है, तो ये सारा जो है वो मैंने इनके बारे में बता दिया है। आप लोग मुझे इंस्टा पर फॉलो कर सकते हो, जो भी क्वेरीज है मुझे पूछ सकते हो। उसके साथ में ही लेक्चर की पीडीएफ आप लोगों को दीपक इंदौरा ऑफिशियल पर अवेलेबल करवा दी जाती है और जो भी क्विज हैं वो भी आप लोगों के लिए करंट अफेयर की अपलोड कर दी जाते हैं, तो आप लोगों को जरूर उन्हें अटेम्प्ट करना चाहिए। study glows आप लोगों के लिए बहुत ही बेहतरीन कंटेंट लेकर आता है।
नॉलेज इज पावर, ये हमारी टैगलाइन है। तो चलिए मिलेंगे हम लोग नेक्स्ट लेक्चर के अंदर, तब तक के लिए धन्यवाद, थैंक यू।